तो गाइस आज हम उन्बॉक्सिंग करने वाले असू Zenbook S30 OLED की देखेंगे बॉक्स इंदर क्या है एंड मैं इस लाप्टप का फॉर्स इंप्रेशन दूँगा तो इस लाप्टप का प्राइज अभी वन लाक फिफ्टी है उसको करते जल्दी संबॉक्स मेरा नाम है आप देखरें जागरन प्ले तो इस बड़े डब्बे में हमें एक छोटू सा डब्बा मिलता है ओके नाइस इस छोटे डब में आपको लाप्टप मिलता सुजन बुक एस थर्टीन तो इसको देखते अंदर क्या है एंड से पहले देखने ते इस लाप्टप किसमें बॉक्स में और क्या है हमें एक लीव देखने को मिलती है जो कि बहुत अच्छा है कैरिंग के लिए ए हैस यहां पर बिजली बनी हुए तो चार्जें इसके अंदर चार्जर है यहां पर हमें एक चारजर देखने को मिलता है टाइप-C आई क्या साथ ऐसा चार्जर यह यह सपोर्ट करता यह यह लाप्टप तो अच्छी बात है शायद यह हमारे लाप्टप को जल्दी तो बॉक्स बहुत ही अच्छा है एक इस एन्वलप सी पैकेजिंग में ये लाप्टोप आता है इसको देखिए किता शांदार पैकेजिंग कर रहा है असूस ने इसको अगर लोग देखे तो लाप्टोप बहुत ही छोटा है बहुत पतल है बहुत लाइट वेट है येस तो आप यह रहा फर्स इंप्रेशन दो तो बिल्ट कॉलिटी बहुत अच्छी है प्लास्टिक नहीं है मेटल आइगेस है पर बहुत लाइट वेट है इस से पहले हम लोग लाप्टोप को साइट रखते हैं देखते बॉक्स अंदर हमें और क्या-क्या में देखने को मिलता है आइगेस विक स्टार्ट गाइड और यह सब तो और कुछ इत्ता खास नहीं है बहुत अरते साइट लाप्टोप को जल्दी सेट अप करते हैं देखते हैं क्या क्या है हमें इस लाप्टोप में एक OLED डिस्प्ले देखने को मिलती है जो की 2K है 2818 by 1800 की 2K डिस्प्ले है जो क 16GB & 32GB बोथ LPDDR5 के RAM में आपको 512GB & 1TB देखने को मिलती है हमारे को टॉप मॉडल फुल पाइक पावर हाउस लाप्टॉप 1TB SSD के साथ दिया गया है मैं इस लाप्टोप को अभी पूरा रिव्यू तो दे नहीं से तो पर मैं इस पूरा अच्छी से टेस्टों को मैं सारी अब ही कुछ भी जो वीडियो तो पर एडिट करूंगा और सारी गेंश भी आप इस पर ट्राइ करूंगा तो अगर आप इस लाप्टोप को पूरा रिव्यू देखने चाहते तो जागरें पर काद मैंने रहे मैं में में लोग आपस अगले वीडियो में तिल देन स्टे से अग्योग करेंग्योग Потому